पिल्कम तूनेखशक जाहूं आज है चार फर्वर दोर यर्ट यह से करेंट फेस के जितने भी इंपोर्टन कुरिछिण बन सकते हैं सारे मरे इस वीडियों में आपको बताऊंगा तो आप पूरा वीडियो वह द्यान से देखिए लास्ट विडियों में आपसे कुरिण पू टेलिग्राम गुरूप से भी डाउनलोड कर सकते हैं टेलिग्राम गुरूप आपको सारे पीडिया पे एक साथ बिल जाएंगे और टेलिग्राम गुरूप का लिंक मैंने इस वीडियो के डिसकेशने में दे दिया है तो आप उस लिंक पर क्लिक करके टेलिग्राम ग्रूप जोइन कर सकते हैं तो चलिए स्टार्ट करते हैं पहला कुशन है हाली में किस राजी के मुख्य मंतरी ने 2025 तक राजी को नसा मुक्त करने की गोशना की है तो अभी उत्तराखंड की चीपनिष्टर पुसकर सिंग धामी ने उत्तराखंड को 2025 तक नसा मुक्त करने की गोशना की तो इसकुशन का बे ओप्सन सही है अब उत्तराखंड तो ये है मैप में उत्तराखंड उत्तराखंड की केपिटल क्या है? देहरादूर उत्तराखंड की चीपनिष्टर है? कुसकर सिंग धामी और उत्तराखंड की गवर्नर कौन है? गुर्मेट सिंग अच्छा अभी चोहत्तर में गड़तंत दिवस परेड में उत्तराखंड की जाकी ने पहला पुरुसकार जीता उत्राखंड सरकार ने राजजसु पुलेस विवस्ता को खत्म करने का फैसला किया है उत्राखंड हाई कूट को नैनी ताल से हल्दुआनी सिफ्ट कर दिया गया है और उत्राखंड ने 9 नवंबर को अपना इस्तापना दिवस मनाया उत्राखंड में जेम कॉर्बेट नेशनल पार्क है राजाजी नेशनल पार्क है हरेला पर्व उत्राखंड में मनाया जाता है फूल देही तिवार उत्राखंड में मनाया जाता है और फूलों के घाटी भी उत्राखंड में है इतना आप उत्रा खंट के बारे में याद रखिए अच्छा आज किस वीडियो का हम टार्गेट रखते हैं 40 या लाइक का तो अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगता है तब आप इस वीडियो को लाइक और सेर जरू किया करो और मैं आपको यह बोलता हूँ हाली में किस सहर में Military Literature Festival का आयोजन किया गया तो अभी पत्याला में Military Literature Festival का आयोजन किया गया तो इस कुशन का C option सही है ने कुशन है हाली में कौन सी राजी सरकार एथेनौल उत्पादन के लिए डेनमार्क के साथ साज़दारी करेगी तो अभी उत्तरप्रदेश सरकार एथेनौल उत्पादन के लिए डेनमार्क के साथ साज़दारी करेगी तो इस कुशन का C option सही है अब उत्तरप्रदेश तो ये है मैप में उत्तरप्रदेश उत्तरप्रदेश की capital क्या है अब बंचित लड़कियों को सक्षम और आत्म निर्वर बनाने के लिए उत्तरप्रदेश सरकार ने समग्र सिक्षा अभियान सुरू किया है बाराड़सी केंट रेल्वे स्टेशन को FSSAI से एट राइट स्टेशन का प्रमाण पत्र मिला है उत्तरप्रदेश की पहली महिलाप पुलिस कमिस्नर लक्षमी सिंग बनी है और उत्तरप्रदेश सरकार ने रामाइड और महावारत सरकिट बनाने का नेडली है उत्तरप्रदेश में दुद्वा नेशनल पार्क है कतरनी अगाट वाइलड़ सेंचुरी है और पेली भीत टाइगर रिजर्व है ने किशिन है हाली में किस देश ने तेश साल बाद सोलोमन द्वेप में अपना दूतावास खोला है तो अभी अमेरिका ने तेश साल के बाद सोलोमन द्वेप में अपना दूतावास खोला तो इस कुशिन का बे आप्सन सही है अब अमेरिका ने खोला तो अमेरिका के प्रेसिडेंट कौन है जो बाइडन अमेरिकी हाउस ओफ रेप्रेजेंटेटिव के अगले अध्यक्ष की रूप में कैबिन मैककॉर्थी चुने गए अमेरिका ने सेमा पार से आने वाले लोगों के लिए नया कानून मनाया है अमेरिका ने मद मख्यों के लिए दुनिया के पहले टीके के उप्योग को मंजूरी थी अमेरिका की राष्टपती ने समलेंगिक बिभा कानून पर हस्ताक्चर किये अमेरिका ने भारत को करेंसी मोनेटरिंग लिस्ट से हटा दिया है और अरुणा मेलर ने अमेरिकी राज मेरीलेंड के उप राजपाल का पद समाला है अच्छा, अमेरिका और इंडिया की बीच में, कूप इंडिया, टाइगर ट्रम्फ और बज़र प्राहर ये important defense exercise होती है ने कुशन है, हाली में किस ने बज़र डिवीजन की कमान समाली है तो अभी मेजर जर्नल गिरीज कालिया ने बज़र डिवीजन की कमान समाली तो इस कुशन का बे options है, ये जो आपको left hand side में दिखाई दे रहे हैं, यही है मेजर जर्नल गिरीज कालिया और इनो नहीं बज़र डिवीजन की कमान समाली है अच्छा, अभी असम का नया DGP ग्यानिन प्रताप सिंग को नियुक्त किया गया गुजरात मेरिटाइम क्लस्टर के पहले CEO मादबेंद सिंग नियुक्त हुए है बारती बायुसेना के नए उपप्रमुख अमनप्रित सिंग नियुक्त हुए मद्य रेलवे के नए प्रबंद निदेशक की रूप में नरेस लालवानी ने कारिवार समाला और टाटा ट्रस्ट का CEO सिदार सर्मा को नियुक्त किया गया ने क्युशन है हाली में के वी तिरुमलेश का निधन हुआ है बे कौन थे तो के वी तिरुमलेश ये एक प्रसिद्ध लेखक थे और अभी इनका निधन हो गया तो उसकुशन का ए ओप्सन सही है ये थे प्रसिद्ध कन्नड लेखक के वी तिरुमलेश और अभी 82 वर्स की उम्र में इनका निधन हुआ है ने क्युशन है हाली में किस राजसरकार ने दा विजन फॉर आल इस्कूल आई हेल्थ कारिकरम सुरू किया तो अभी गुवा सरकार ने दा विजन फॉर आल इस्कूल आई हेल्थ कारिकरम सुरू किया तो उसकूशन का से ओप्सन सही है अब गुवा ने सुरू किया तो ये है मैप में गुवा गुवा की केपिटल क्या है पड़ जी गुवा के चीपनिष्टर कौन है प्रमूद सावंत और गुवा की गवर्नर कौन है पे एस स्रीधरन पिल लई अभी भारत के दूसरे सबसे लंबे केबल इस्तित आर्ट लेंड जुवारी ब्रिज का उद्गाटन गुवा में हुआ और गुवा के मुख्य मंतरी ने मुख्य मंतरी देव दर्सन यात्रा यूजना का अनावड किया है अचा बारत का पहला एलकोहल म्यूजियम गुवा में खोला है बॉंडिला वाइल लाइफ संचुरी, कूटिगाउं वाइल लाइफ संचुरी, भगवान माभीर नेशनल पार्क ये गुवा में है अचा डॉक्टर सलेम अली पक्षी भ्यार ये भी गुवा में है इतना आप गुवा के बारे में याद रखिए ने हीशिन है हाली में किस ने राश्टी महिला आयो के 31 में स्तापना दिवस को संबोधित किया तो अभी राश्टी महिला आयो का 31 में स्तापना दिवस 31 जनवरी को मनाया गया और इसको राश्टपती द्रौपती मुर्मूने दिल्ली में संबोधित किया है तो इस कुश्यन का C options आई है, ने कुश्यन है, हाली में IMF ने किस देश के लिए 4.7 अरब डॉलर के साहिता पैकेज को मंजूरी थी, तो अभी IMF ने बांगलादेश के लिए 4.7 अरब डॉलर के साहिता पैकेज को मंजूरी थी, तो इस कुश्यन का A options आई है, अब बंगलाडेस की इंप प्रेजेन टैम कोई है सेख हसीना और बंगलाडेस की प्रेजेन टैम प्रेसीडनट कौन है 一ऊ अब्दुल्लाफ हमित अब वाले पहले बंगलादेशी बल्लेबाद तमेम इकबाल बने हैं और वसीफा नाजरीन केटू फते करने वाली बंगलादेश की पहली महिला बनी है अब IMF यानि की इंटरनेशनल मॉनिटरी फंड इसकी स्तापनकाव होई 1945 में इसका हेड़क्वाटर कहां पर है वासिंग्टन डीसी में और इसके प्रेजेंट टाइम पर इंटी कौन है क्रिस्ट लीना जॉर्जी एवा ने किशन हाली में किस ने पहली रास्ट्री बेज सौकर चेंपिंशिप 2023 जीती है तो अभी केरल ने पहली रास्ट्री बेज सौकर चेंपिंशिप 2023 जीती तो इसकुशन का बे आप्संस आई है अब यह केरल ने जीती तो यह हैं मैप में केड़ेल की डिकेपिटल किया है टिर्वनंत्त पूर अब किरल की चीफपनिश्टर कोन है पेनराई बिजियन और के nem की गवर्णर कोन है आरफ महम्मत खान और आरफ महम्मत खान नहीं अभी केड़ेल में one स्कूल बन आई एस योजना शुरूर की। कैरल में बिस्का पहला ताढ़ के पत्तों का पंडूलिकर संगराले खोला गया। कैरल में भारती पुस्तकालेwość कंगरेस का उदगाटन किया गया केरल सरकार ने मलिका साराभाई को केरल कलामंडल का कुलपती नियुक्त किया और केरल ने वर्ल्ड ट्रेवल मार्ट में Responsible Tourism Global Award जीता है केरल में अनाइमुडी सोलनिसल पार्क है मतीकेटम सोलनिसल पार्क है साइलेंट वैली निसनल पार्क है अच्छा केरल में सांत गाटी है और पेरियार बंजीव अब्यारेंड भी केरल में है नए क्यूशन है हाली में किस भारती क्रिकेटर ने क्रिकेट के सबी प्रारूपों से सन्यास की गोशना की तो भारती आल राउंडर जोगिंदर सर्मा ने अभी क्रिकेट के सबे प्रारूपों से सन्यास की कोशना की। प्रसांत अग्रबार तो इस कुश्चिन का बे ऑप्सिंस है ये हैं इंडियन फॉरेंट सर्विस के 1998 बेच की अधिकारी प्रसांत अग्रबार ये अभी तक नामी भी आमें भारत के राजदूत थे लेकिन अब इनको लाउस में भारत का राजदूत नियुक्त किया गया है अ एस सिफडून कौन है? एस सिफडून नेकिश्चिन है हाली में जाग्रेव ओपन दो जर्थे जैईस में भारती पहलावन अमन सहराबत ने कौन सा पदक जीता है तो जाग्रेव उपन दोजर तेईस में पुरुसों के 57 किलोग्राम बर्ग में भारती पहलवन अमन सहराबात ने कान से पदग जीता है तो इसको शिन का बे ओप्सन सही है ये हैं अमन सहराबात और इनों नहीं 57 किलोग्राम बर्ग में कान से पदग जीता है हाली में भारत ने अंतरास्टी सौर गटवंदन में किस देश के सामिल होने का स्वागत किया है तो अबे अपने देश भारत ने अंतरास्टी सौर गटवंदन में कांगो के सामिल होने का स्वागत किया तो इसकुशिन का A options है अब कांगो तो ये है map में कांगो कांगो की केपिटल क्या है किन सा सा इसकी करंसी क्या है कांगो फ्रेंक और इसके प्रजेंट टाइम पे प्राइम निश्टर कौन है समा लुकॉंट कौन है समा लुकॉंट नएक कुशिन है हाली में कौन यूएस इमिग्रेशन की रैंकिंग सदस्य नामित हुई है तो अभी यूएस इमिग्रेशन की रैंकिंग सदस्य नामित हुई है एक इंडो अमेरिकन प्रमिला जैपाल तो इस कुशिन का से ओप्सन सही है यह है प्रमिला जैपाल और यही यू लिए आप कभी नहीं बूलते अब आपके लिए आद को कुषिन है हाली में भारते सेना का अभ्यास तोपची कहां आयोजित किया गया चार ओप्सन दिये गए हैं इनमें से आपको अपना आंसर बताना है और इसके अलाबह हम हमारे Facebook पेज पर previous question daily post करते हैं तो आप Facebook पर next exam सर्च करके हमारा Facebook पेज जोइन कर सकते हैं क्योंकि previous question आपको बहुत help करते हैं अगर आपको किसी question में कोई doubt होता है या आपको अपने career से related भी कोई problem है तो आप Instagram पर indreshRC Instagram पर indreshRC सर्च करके आप मेरे साथ जुड़ सकते हैं और कोई भी doubt, कोई भी confusion without any hesitation discuss कर सकते हैं अच्छा आज किस वीडियो का टारगेट जरू याद रखना आज किस वीडियो का टारगेट है 40 या लाइक का तो अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा है, helpful लगा है तब आप इस वीडियो को like और share जरू किया करो और आपके पास जो भी study related WhatsApp और Facebook ग्रूप हैं उनमें आप इस वीडियो को share जरू कर दिया तो ये था आज का मारा करेंट अफेस का वीडियो आपको ये वीडियो कैसा लगा प्लीज कमेंट बॉक्स में जरू बताना और अगर अभी तक भी आपने वारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इससे आप सब्सक्राइब जरू कर लीजिए आपको इस चैनल से निश्चित ही मुदद मिलेगी जब वे आप से सब्सक्राइब करेंगे तो बरावर में एक बेल आइकन बनके आएगा आप उस बेल आइकन पर जरू क्लिक कर लाएं जिससे कि आपको डेली मॉर्निंग में करें इंटरफेस की वीडियो मिलती रहे नेक्स एक्जम और बेज वीडियो थैंक्स वर वचिंग